माननीय उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने स्पष्ट किया है कि 10 लाख लोगों को नौकरी का जो हमने वादा किया था वो दिया जाएगा और हम लोग किसी को मायूस नहीं होने देंगे, ये वादा है। और वो जुमलाबाज लोग जो दो करोड़ रोज़गार का वादा किए थे, दो करोड़ नौकरी का वादा किए थे, भारतीय जनता पार्टी साथ में थी, उन्नीस लाख रोज़गार और नौकरी के वादा वाली सरकार थी, उस समय क्यों नहीं इन लोगों ने किया?
बीटीएस
बिहार सरकार में भारतीय जनता पार्टी शामिल थी, पौने दो साल सत्ता में रही साथ में, उन्नीस लाख का वादा किया था, कितने लोगों को रोजगार दिया?
हम्म
जो लोकतांत्रिक प्रक्रिया है उस प्रक्रिया में आपको उन पदाधिकारियों से मिलना चाहिए जिनके संबंध से ये मामले का हल होना है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं आपके साथ रूपम। तेजस्वी की पार्टी हमेशा यह कहते नजर आती है कि हम युवाओं के चेहरे पर मुस्कान देखना चाहते हैं, लेकिन आज जो RJD कार्यालय के बाहर जो देखने को मिला, युवा यहाँ पर आए और गिरा गिरा कर गिरा कर यह कहते नजर आए कि हमें मौत दे दीजिए तेजस्वी जी, हमें मौत दे दीजिए, इच्छा मृत्यु हमें दीजिए, क्योंकि आप जो वादे किए थे वो तो पूरा कर नहीं रहे हैं। और आज इसी मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ RJD के प्रवक्ता एजाज अहमद जी जुड़े हुए हैं। हम इन्हीं से बात करते हैं कि एजाज अहमद जी, आखिर क्या हुआ? अभ्यर्थी जब आप लोग विपक्ष में थे तो यही तेजस्वी यादव वहाँ गए थे और उनको बोले थे कि हम सत्ता में आते ही आपको ये करेंगे, लेकिन अब छः महीना होने को है, मुस्कान कहाँ गया? मौत मांग रहे हैं अभ्यर्थी,
देखिए, मुस्कान है सभी के लिए, सभी के लिए धीरे धीरे आ रहा है।
छुपा हुआ है।
अट्ठाईस हज़ार लोगों की नियुक्ति हुई है, परवाना दिया गया है, ये ऑन रिकॉर्ड है। महामहिम महोदय ने गांधी मैदान के प्राचीर से 26 जनवरी को घोषणा भी किया, स्पष्ट रूप से बताने का काम किया।
इन लोग का तो रिजल्ट ही नहीं आ रहा है, संशोधन करने के लिए रिजल्ट दिया गया और इतना दिन लगा दिया गया।
देखिए, हमारी सरकार स्पष्ट रूप से युवाओं के युवाओं के रोज़गार और युवाओं के नौकरी के प्रति संकल्पित है और इस मामले में हम किसी से समझौता करने वाले नहीं हैं। स्पष्ट रूप से जो नौजवान हैं उनके लिए हमारा कमिटमेंट है। माननीय उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने स्पष्ट किया है कि 10 लाख लोगों को नौकरी का जो हमने वादा किया था वो दिया जाएगा और 10 लाख रो, रोज़गार का जो वादा महागठबंधन सरकार का है, माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का है, प्लस करके तो 10 लाख नौकरी और 10 लाख रोज़गार, 20 लाख जो हम लोगों ने वादा किया वो वादा वादा नहीं है बल्कि अमल में प्रक्रिया लगातार चल रही है और स्पष्टता के साथ हमारी सरकार जो नौजवान हैं, जो नौजवानों के रोज़गार हैं, उस मामले में काम कर रही है।
हम मान रहे हैं
हम लोग जुमलाबाज नहीं हैं।
ठीक है, आप जुमलाबाज नहीं कर रहे हैं, लेकिन मेरा यही सवाल है कि छः महीना अब होने पर है तो आखिर उन लोगों का रिजल्ट संशोधन करके बस देना था। भाई रिजल्ट जब तक आएगा नहीं, नौकरी कहाँ से मिलेगा?
देखिए, सब प्रक्रिया सब सब प्रक्रिया में चल रहा है मामला।
आप बस दस लाख दस लाख का जाप मत कीजिए।
जल्द ही सारे मामले सामने आ जाएंगे और जो भी रिज़ल्ट हेल्डअप है वो रिज़ल्ट लोगों के बीच सामने आ जाएगा। और चूँकि जो नौजवान हैं, जो अभ्यर्थी हैं, उनका भविष्य बेहतर हो, इसके प्रति हम संकल्पित हैं और उनकी बेहतरी के लिए हमारी सरकार हर स्तर पर काम कर रही है।
वो तो कितना संकल्पित है वो पता ही चल रहा है। RJD कार्यालय को उन्होंने पूरा घेर लिया, उतना भीड़ था, मौत मांग रहे हैं। आप समझ सकते हैं मौत कब मांगता है लोग? जब वो पूरा निराश हो जाता है। जो सत्ता में बैठे हुए, जो विपक्ष में है, सबसे अब भरोसा उनका टूट गया है। युवा का मुस्कान तो दूर छोड़िए आप,
देखिए, हम लोग किसी को मायूस नहीं होने देंगे, ये वादा है। और वो जुमलाबाज लोग जो दो करोड़ रोज़गार का वादा किए थे, दो करोड़ नौकरी का वादा किए थे, आठ साल में सोलह करोड़ देना चाहिए था।
अब वादा आप छोड़िए, लेकिन आप अपना जो वादा है ठीक है वो छोड़िए, अब जो किए थे वो किए थे, लेकिन अभी आप सत्ता में हैं, अभी आप काम कीजिए ना।
सुनिए ना, सुन लीजिए ना, नहीं वो नहीं छोड़ेंगे, चूँकि देखिए वो मैं आपको बता रहा हूँ, वो किए होते तो आज देश का नौजवान सड़कों पर नहीं होता। सड़कों पर जो नौजवान है,
नीतीश कुमार उस समय भी नीतीश कुमार ही थे, आज भी नीतीश कुमार ही हैं।
भारतीय जनता पार्टी साथ में थी, उन्नीस लाख रोजगार और नौकरी के वादा वाली सरकार थी, उस समय क्यों नहीं इन लोगों ने किया?
BTSC वाला ये जो मुद्दा है वो नीतीश कुमार के हाथ में है, ये बिहार सरकार के हाथ में है।
बीटीसी बीटीसी देखिए, सब बिहारी सरकार का, बिहार सरकार में भारतीय जनता पार्टी शामिल थी, पौने दो साल सत्ता में रही साथ में, उन्नीस लाख का वादा किया था, कितने लोगों को रोजगार दिया?
हम्म
हमने जो वादा किया था उस पर अमल अब प्रक्रिया स्पष्ट रूप से दिख रहा है।
लेकिन युवा युवा का भरोसा टूट गया है तेजस्वी यादव पे, क्योंकि वो कहते नजर आ रही है कि विपक्ष में थे,
ये है हमारा संकल्प। युवा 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 का उम्मीद महागठबंधन सरकार पर है। युवा का उम्मीद माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी और माननीय उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी पर है।
वो आज दिख गया RJD कार्यालय के बाहर दिख गया। एक चीज एक चीज और, वो आज RJD कार्यालय के बाहर दिख गया और उस समय जब वो आए RJD कार्यालय के पास तो दोनों गेट फटाफट बंद कर दिया गया, और जब विपक्ष में थे तो उन्हीं लोगों को बुलाकर उनका समस्या सुना जाता था।
अच्छा, ये ये बताइए, समस्याओं का निदान पार्टी कार्यालय से नहीं होगा, सरकार के माध्यम से।
तो पहले क्यों गेट खुला रखते थे, सुनते क्यों थे उन्हें बुलाकर?
सुन लीजिए ना, सुन लीजिए ना, सुन लीजिए ना, सरकार के माध्यम से नहीं होता है।
हम्म
सरकार के स्तर बात पहुंचाने का जो लोकतांत्रिक प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया में आपको उन पदाधिकारियों से मिलना चाहिए जिनके संबंध से ये मामले का हल होना है।
सबसे मिलकर वो थक गए।
कोई थकने की बात नहीं है, कोई थकने की बात नहीं है।
गर्दनी बाग गर्दनी बाग धरना स्थल पे भी बहुत दिन तक बैठे और वहां पर भी अर्जी लगाए, लेकिन कोई नहीं सुना, तब यहाँ जाकर आए हैं।
ना ना धरना की आवश्यकता, ना धरना की आवश्यकता है, ना आंदोलन की आवश्यकता है, धैर्य की आवश्यकता है और संकल्प जो हमारा है उस संकल्पों के साथ खड़े होने की आवश्यकता है।
मतलब कितना धैर्य, पंचवर्षीय योजना बना दीजिएगा,
धैर्य अभी जुमा जुमा आठ दिन तो हुआ ही है, इतना भाई छः महीना में हम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं,
छह महीना होने वाला है, एक और रिजल्ट संशोधन करके नहीं लेके जा सकते।
सब कुछ हो जाएगा। रिजल्ट से ही मामला नहीं है, मामला है उनको समायोजित करना भी है, सब कुछ है, सारी प्रक्रिया चल रही है। स्पष्ट रूप से हम नौजवानों के साथ खड़े हैं और नौजवान हमारे साथ खड़े हैं, ये हमारा विश्वास है और उस विश्वास को कोई चाह कर भी डिगा नहीं सकता।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। भले ही RJD लाख कहले कि नौजवान हमारे साथ खड़े हैं, लेकिन RJD कार्यालय के बाहर जो देखने को मिला आज, किस तरह से तेजस्वी यादव के विरोध में अभ्यर्थी बोल रहे हैं, जहां पर एक तरफ तो ये सरकार कहती है कि हम मुस्कान देखना चाहते हैं युवाओं को चेहरे के चेहरे पर, लेकिन वो तो मौत मांग रहे हैं। आखिर इस महागठबंधन सरकार से इतना निराश क्यों हो रहे हैं? चलिए फिलहाल के लिए बने रहें आप Live Bihar के साथ।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।